हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम है सुमंत मीना और आज हम पढ़ेंगे कंप्यूटर फिफ्थ क्लास का कंप्यूटर, जिसका चैप्टर है फाइव। कौन सा चैप्टर है? फाइव। और इस चैप्टर का नाम है creating table in M S Word, मतलब एम एस वर्ड में टेबल को क्रिएट करना। ठीक है, एम एस वर्ड क्या होता है, ये चैप्टर फोर का है कि एम एस वर्ड 2016 जो है पूरा का पूरा डिटेल से चैप्टर फोर में बताया गया है। अब इस एम एस वर्ड में हम टेबल को कैसे क्रिएट करते हैं उसके बारे में ये हमको इसमें बताया गया है और अब हम इसमें ये इसके बारे में ही पढ़ेंगे। ठीक है, तो पहले तो उन्होंने बताया है कि टेबल किसे कहते हैं। टेबल किसे कहते हैं? Table are used to convey complex data in an easy, easy मतलब होता है सरल, सिंप्लीफाइड बहुत ही आसान, एंड अंडरस्टैंड जो कि समझ में आ सके, अंडरस्टैंड टेबल समझ में आ सके, टेबल मैनर, उस तरीके से डाटा को एक ऐसे तरीके से कॉम्प्लेक्स कन्वे और में दर्शाना जो बहुत ही आसानी से और सरल तरीके से समझा जा सके। ठीक है, अब आता है क्रिएट, क्रिएटिंग ए टेबल, किसी भी टेबल को क्रिएट करना और टेबल को कैसे क्रिएट करते हैं इसमें हम हम आगे पढ़ते हैं। ठीक है, वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, इसके लिए हम शॉर्ट शॉर्ट में पढ़ेंगे। ए टेबल यहाँ से पढ़ेंगे। A table is an organised arrangement of text in the form of rows and column, but provides a variety of ways to create a table. इसका मतलब है कि जो टेबल होता है ये रो और कॉलम, किस किस से, रो और कॉलम से मिलकर बनता है। जो रो और कॉलम जो जब जैसे कि यहाँ पर आप ऊपर देखो, जो इस बॉक्स में हमें बताया गया है, देखो इस बॉक्स में कि रो और रो मतलब होती है पंक्तियाँ और कॉलम मतलब होते हैं स्तंभ। ठीक है, तो रो और कॉलम से मिलकर एक टेबल बनता है जिसमें बहुत सारी पंक्तियाँ होती है और बहुत सारी रोज़ होती हैं। ठीक है, अगर तो उसमें हम क्या करते हैं, फॉर क्रिएटिंग ए टेबल, किसी भी टेबल को क्रिएट करने के लिए फॉलो द गिवन स्टेप, जो नीचे स्टेप दिए हुए हैं इनको फॉलो करते हैं। पहला स्टेप है click on table option on the menu bar. यहाँ पर ये आपकी कंप्यूटर स्क्रीन जो होती है, जब आप एम एस वर्ड खोलते हो तो ऊपर एक मेन्यू बार होता है, उसमें एक मेन्यू बार में टेबल नाम का एक ऑप्शन होता है। क्या होता है? टेबल नाम का एक ऑप्शन होता है। B C A sub menu with the option insert, वहाँ पर एक इंसर्ट नाम का सब मेन्यू ऑप्शन होता है। जब आप इंसर्ट पर क्लिक करते हो, देन इंसर्ट पर क्लिक करने के बाद आपके सामने दो ऑप्शन, दो तीन ऑप्शन खुलेंगे। बहुत सारे ऑप्शन खुलते हैं कि आपको पिक्चर ओपन करना है या फिर कुछ और चीज़ें ओपन करना है, टेबल ओपन करना है। तब आप वहाँ से टेबल ऑप्शन को सिलेक्ट कर लोगे। कैसे? स्टेप थ्री पर on the next sub menu, अगले सब मेन्यू में क्लिक ऑन टेबल। फिर आप किस पे क्लिक करोगे? टेबल पर क्लिक करोगे। किस पर? टेबल पर क्लिक करोगे। वहाँ जब आप उस पर क्लिक करोगे तो an insert table dialog box will be displayed with many option. फिर आपके सामने टेबल ऑप्शन के नाम से बहुत सारे टेबल ऑप्शन खुल जाएंगे जिसमें अलग-अलग टाइप के टेबल ऑप्शन रहेंगे। स्टेप फोर में क्या होगा, in the table size section, फिर आपके सामने ऐसा टेबल साइज सेक्शन हो जाएगा कि आपको किस साइज का टेबल ओपन करना है। फिर आपके सामने आएगा enter the number of column, आपको कॉलम नंबर्स को डालना है कि कितने आपके टेबल में कितने कॉलम रखना है आपको, कितनी रोज़ कितनी रोज़ रखना रखना है आपको उस टेबल में। Example we have set number of column three and two, जैसे कि यहाँ पर उन्होंने सेट किया हुआ है कि थ्री और टू, थ्री कॉलम्स हैं और टू रोज़ हैं। तो इसी इसके बाद हम फिफ्थ पर फिफ्थ स्टेप में क्या करेंगे, क्लिक ओके। Then इसके बाद हम फिफ्थ स्टेप में यहाँ पर जो है ओके क्लिक कर देंगे। समझ में आ गया? तो इस तरीके से आपका जो है टेबल क्रिएट हो जाएगा। अब इन टेबल का यूज़ कहाँ किया जाता है? इन टेबल का यूज़ किया जाता है जैसे डाटा को सिंपल तरीके से, डाटा को सिंपल तरीके से दर्शाने के लिए। जैसे कि देखो फर्स्ट रो और कॉलम में तो हमने रोल नंबर और नंबर डाल देते हैं, दूसरे में नाम लिख देते हैं, तीसरे में क्लास दर्शा देते हैं। तो ये होते हैं टेबल। टेबल का मतलब होता है एक लिस्ट बनाना, बहुत ही अच्छे तरीके से, आसान तरीके से, सिंपल तरीके से और ऐसे तरीके से जो हमें आसानी से समझ में आ जाए। समझ गए? ठीक है। अब इसका अगला है इंसर्टिंग रो एंड कॉलम। मतलब
अब आपको मैं सिंपल तरीके से और बहुत ही आसान तरीके से समझाता हूँ, ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए।
कि इसका मतलब ये होता है कि आप किस तरीके से रो और कॉलम को इंसर्ट करते हो। इंसर्ट मतलब वो इंसर्ट नहीं होता कि जिसकी अपन ने बेइज्जती कर दी, वो इंसर्ट नहीं है। इसका मतलब होता है निकालना। निकालने से मतलब क्रिएट करना, क्रिएट करने से मतलब बनाना। समझ गए? तीन ऑप्शन होते हैं, तीन इस बात को समझाती है तीन बातें कि समझना, निकालना या उसको बनाना। Insert row and column, column और अपन जो होती है रो उसको कैसे बनाते हैं। तो उसके लिए फर्स्ट स्टेप होती है कि हमें click on the place in the table you want to row insert, here cursor has been placed on the last row. सबसे पहले हमें लास्ट रो पर क्लिक करना होता है। जैसे कि आप यहाँ पर इंसर्ट नाम का एक बटन होता है उस पर क्लिक करोगे, फिर यहाँ पर बहुत सारे सब मेन्यू ऑप्शन हो जाएंगे। ऐसे एक टूल बार करके ऑप्शन जो होता है वो ओपन हो जाता है। फिर इसके बाद उसमें बहुत सारे अलग-अलग ऑप्शंस रहते हैं, जिसमें सबसे लास्ट में लिखा होता है insert table in table in the table row and column. तो उसके ज़रिए आप उसको सिलेक्ट कर सकते हो और वहाँ से आप वहाँ से रो और कॉलम को निकाल सकते हो। तो उसके लिए आपका सेकंड स्टेप है on the table menu click the on the insert. सबसे पहले इंसर्ट ऑप्शन पर क्लिक करना है। From the sub menu then click on rows above, it will automatically insert the row above the current now. तो उसके बाद जब आप उसको सिलेक्ट कर दोगे, जब आप क्लिक रो क्लिक रो पर क्लिक करोगे तो जो आपका टेबल है उसमें रो क्लिक रो इंसर्ट हो जाएगी, और जब आप अगर कॉलम को सिलेक्ट करते हो तो कॉलम इंसर्ट हो जाता है। समझ गए? तो इस तरीके से हम रो और कॉलम को इंसर्ट कर सकते हैं अपने टेबल में। जिस तरीके से हमने रो को इंसर्ट किया था अपने टेबल में, उसी तरीके से हम कॉलम को भी इंसर्ट कर सकते हैं। अब कॉलम ये हमारे पास दर्शाया हुआ है कि कॉलम को कैसे इंसर्ट करना है। सबसे पहले फर्स्ट स्टेप उसी तरीके से हम प्लेस पर टेबल पर जाकर प्लेस जाकर टेबल पर जाकर उस कॉलम ऑप्शन को इंसर्ट करने के लिए इंसर्ट पर क्लिक करेंगे। सब जो सेकंड स्टेप जो बता रही है ऑन the table menu के इंसर्ट पर क्लिक करेंगे। फिर इसके बाद हम क्या करेंगे, सब मेन्यू पर जाकर और कॉलम टू राइट पर क्लिक कर देंगे और इस तरीके से हमारे जो स्क्रीन है जिसको हम क्या कहते हैं मॉनिटर, उस पर जो हमने एम एस वर्ड खोल रखा है उसमें हमारा कॉलम इंसर्ट हो जाएगा। जैसे यहाँ पर देखिए, ये पूरी की पूरी एक टेबल है, छोटी सी टेबल है। तो अब मैं आपको बताता हूँ रो क्या होती है और टेबल कॉलम क्या होते हैं। तो ये जो यहाँ से यहाँ तक दिखाई दे रही है इसको कहते हैं रो। क्या कहते हैं? रो। रो मतलब होती है पंक्तियाँ, ठीक है। और ये जो नीचे की तरफ आ रहे हैं इनको कहते हैं कॉलम। क्या कहते हैं? कॉलम। और जो टेबल है ये पूरा का पूरा टेबल है, ठीक है। तो इसको कहते हैं कॉलम, ऐसे जो होते हैं, और ऐसे जो होते हैं उनको कहते हैं रो। रो मतलब पंक्तियाँ। और रो और पंक्तियाँ दोनों, सॉरी, रो और कॉलम दोनों मिलाकर बनाते हैं एक टेबल। रो और कॉलम से मिलाकर बनाते हैं एक टेबल। समझ में आ गया? तो यही होता है रो और कॉलम। तो इस तरीके से एक टेबल बन जाता है रो और कॉलम दोनों के मिलाने से। अब दोनों को डिलीट कैसे करते हैं? जैसे अगर आपने इंसर्ट तो कर लिया, इंसर्ट करने के बाद उनको अपन डिलीट भी तो कर, डिलीट भी, अगर मान लो कि कोई सा भी रो या कोई सी भी कॉलम गलत हो जाता है तो उसको अपन डिलीट भी तो करते हैं। अब उसको डिलीट कैसे करते हैं, ये अपन को दोनों को बताया गया कि रो और कॉलम को कैसे डिलीट करते हैं। तो सबसे पहले आपको फर्स्ट स्टेप क्या है, click on the place in the table you want to row और column to be deleted. Here the cursor has been placed on the last column class और click table menu, click on delete. For the sub menu click column of और रोज। इसका मतलब ये है कि आपका ये जो टेबल है ना, ये आपका जो टेबल बनाया हुआ है, बना हुआ है, इस टेबल में अगर आपको कोई सा भी, कोई सा भी, कोई सा भी से मतलब कोई सा भी रो, कोई सी भी रो और कोई सा भी कॉलम आपको डिलीट करना है तो आपको उसके लिए क्या करना पड़ेगा। जैसे मान लो मुझे ये वाला कॉल, ये वाली जो है कॉलम, कॉलम से मतलब है पूरा का पूरा, यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरा का पूरा डिलीट करना है। तो मुझे क्या करना होगा, सबसे पहले मुझे उसको सिलेक्ट करना होगा, ऐसे करके सिलेक्ट करना होगा। जब मैं इस पर सिलेक्ट कर दूंगा तो जिस तरीके से अपन ने ऊपर की तरफ, अपन लोगों ने ऊपर की तरफ सब मेन्यू पर इंसर्ट, इंसर्ट से कॉलम और रो निकाले थे, वहाँ पर जब अपन क्लिक करेंगे तो वहाँ पर डिलीट का ऑप्शन आएगा और हम वहाँ पर जब डिलीट क्लिक कर देंगे तो हमारा ये पूरा का पूरा डिलीट हो जाएगा। क्या डिलीट हो जाएगा, पूरा का पूरा कॉलम डिलीट हो जाएगा। समझ गए? तो इस तरीके से हम कॉलम और उसी तरीके से हम रो को भी डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। आगे आता है अपना merging and splitting the cells. मतलब हम किसी भी जो सेल है, सेल का मतलब होता है जिसमें ये होती है रो, ठीक है, ये होती है रो और ये होते हैं कॉलम। अब बन गया कॉलम ये, ठीक है। मर्जिंग का मतलब होता है मिलाना एंड स्लिप्टिंग, स्लिप्टिंग मतलब होता है स्लिप करना the sales को। सेल्स मतलब होते हैं जो रो और कॉलम से मिलकर बनते हैं, ये जो डिब्बा बनना होता है ना उसको कहते हैं सेल, ठीक है। जैसे इस, इसमें ये रजत लिखा हुआ है, ठीक है, रजत एक सेल के अंदर लिखा हुआ है, ठीक है। We can select a number of adjacent cells and merge them into a single cell. Also a, uh, single cell can be selected into a number or rows and columns. Let us see how to do this merging the cell. मतलब हमें क्या करना है कि जितने भी कॉलम्स और जितने भी रोज़ हैं उनको अपन को सिलेक्ट करना है और सिलेक्ट करके उसको हम, हमें मर्ज करना है और जब हम उसको मर्ज कर देंगे तो वो एक ही सेल में आ जाएगा। एक ही सेल मतलब एक ही ऐसे बॉक्स में आ जाएगा। अब वो कैसे आता है, उसको कैसे मर्ज करते हैं, वो नीचे पूरी की पूरी डेफिनेशन डिटेल्स लिखी हुई है। पहले क्या करेंगे, combine two or more cells in the same row or column into a single cell in in column merging, cell merging. We can merge a number of adjacent cells to change them into a single cells. For merging the cells follow the given step. हमें सेल को मर्ज करने के लिए ये स्टेप्स को फॉलो करना पड़ेगा। पहला है select the cell we want to merge. Jin sales को आप मर्ज करना चाहते हो सबसे पहले आपको अपने कर्सर जो माउस होता है उससे सिलेक्ट करना है। Click on merge cell from the table menu. आपको फिर टेबल मेन्यू यहाँ पर जो ऊपर रहता है, ये देखिए ऊपर स्क्रीन पर ऐसा लिखा होता है, उस पर आपको टेबल पर क्लिक करना है, टेबल मेन्यू पर क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, हम नीचे देखेंगे। उसके बाद इसमें तो कुछ लिखा नहीं है। टेबल मेन्यू पर जाना है सेकंड स्टेप के बाद, यहाँ से देखते हैं, यहाँ से समझते हैं। टेबल मेन्यू पर आपको जाना है। इसके बाद ये देखो, ये जब ये ऑप्शन आपके पास ओपन हो जाएगा, फिर आपको मर्ज सेल करके क्लिक कर देना है। तो आपके जो जितने भी सेल आपने चूज़ किए हैं वो सारे के सारे एक ही सेल में आ जाएंगे। उससे क्या होगा कि आप, आपने मान लो इतने सारे सेल चूज़ किए थे, इतने सारे सेल चूज़ किए थे, तो उससे ये होगा कि आपकी जो बीच की लाइनें वगैरह हैं ना, ये सब मिट जाएंगी। तो आपका क्या, बीच की लाइनें मिट जाएंगी, इधर उधर की नहीं, सिर्फ बीच की। तो उससे क्या होगा, आपका पूरा का पूरा एक सेल बन जाएगा। जितना भी टेबल या सॉरी जितना भी डाटा आपने टेबल में चूज़ किया था, जितने भी सेल आपने चूज़ किए थे, वो बीच के सारे हट जाएंगे और आपके पास सिर्फ एक ही सेल बन जाएगी सारे डाटा की मिला के। तो वो क्या होगा, आपका सारा का सारा डाटा जो है वो एक ही सेल में मर्ज हो जाएगा। समझ में आ गया? बस। इसके बाद क्या होता है, सिलेक्टिंग the cell. अब सेल को सिलेक्ट कैसे करते हैं, तो ये कुछ ही छोटे-छोटे स्टेप्स होते हैं जिनके ज़रिए अपन ये सारे के सारे काम कर सकते हैं। कंप्यूटर में जब आप प्रैक्टिकल करो तो आप खुद समझ जाओगे, आप बुक को देखकर आप कंप्यूटर को चला सकते हो। एम एस जो एम एस वर्ड है 2016, इस बुक को पढ़ के आप समझ के और बिल्कुल ऐसे जैसे इसमें लिखा हुआ है वैसा ही आप इसमें करके आप बिल्कुल बहुत अच्छे तरीके से पूरे जो, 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 जो इसमें लिखा हुआ है वो सारा का सारा उसमें आप कर सकते हो बहुत ही आसानी से। तो पहला स्टेप है क्लिक इन ए सेल। आपको सबसे पहले कोई सी भी सेल जैसे यहाँ पर बनी हुई है, इनमें से किसी एक सेल पर क्लिक करना है। सेल वो होती है, पूरा का पूरा जो डिब्बा होता है उसको सेल कहते हैं, ठीक है। रो और कॉलम से मिलकर सेल बनती है। On select multiple, on select multiple cells that you want to select, और बहुत सारी सेल को आप चूज़ कर लो जिस, जिनको आप क्या करना चाहते हो, सिलेक्ट करना चाहते हो। On the table menu click on the option select cell. फिर आपको वही ऊपर की तरफ जाना है, जो आपका टेबल होता है वहाँ पर जाना है, ऊपर जो मेन्यू बार होता है उस पर जाना है, फिर टेबल पर सिलेक्ट करना है। फिर उसके बाद क्या करना है, specify the number of column rows you want to select the select cells. फिर आपको वापस उसी में जाके उसी तरीके से उसको क्या करना है, सिलेक्ट करना है जैसे हमने, अ, मर्ज में किया था। फिर फोर्थ नंबर पे ओके कर देना है। Then आपकी वो जितने भी सेल आपने सेलेक्ट किए थे सारे के सारे क्या हो जाएंगे, सिलेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। अगला आता है मूविंग the tables. इसके ज़रिए होता है कि मूव का मतलब होता है एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाना। तो उसी तरह आप अपने जो टेबल आपने लिखे हुए हैं वो आप कैसे, टेबल आपने बना रखा है वो आप कैसे मूव कर सकते हो। स्टेप फर्स्ट में आपको बताया गया है कि आपको माउस को उस टेबल पर क्लिक करना है जो आपने बनाया है, ठीक है। फिर सेकंड स्टेप पे आपको बताया गया है कि drag the table to any part of a document and then release the mouse button, your table is placed the new place. फिर आपको माउस बटन से उसको उठाकर दूसरी जगह पर ले जाओ जहां पर आप उसको रखना चाहते हो, जैसे इस साइड।
मान लो ये आपका पूरा का पूरा टेबल है, ठीक है, इस टेबल में से आपको सिर्फ ये चार चीज़ें उठानी है और दूसरी जगह रखनी है, ये चार सेल्स को, ठीक है। तो आप क्या करोगे, अपने माउस से ऐसे, जैसे मैंने ये फोर, ये चार नंबर का ये है ना, इसको ऐसे किया और ऐसे करके मैंने सिलेक्ट कर लिया। तो मैंने अभी सिर्फ ये चारों सिलेक्ट किए हैं। तो फिर मैं क्या करूँगा, इसको यहाँ से उठा के जैसे इस पे दबा के और ऐसे उठा के इधर ले जाऊँगा। लेकिन यहाँ पर मैं उठा नहीं सकता हूँ इसको, तो यहाँ से ये नहीं जाएगा। लेकिन मैं इसको यहाँ से उठा के यहाँ पर रखूँगा तो यहाँ पर भी एक ऐसा का ऐसा ही बॉक्स बन जाएगा जो यहाँ पर बना हुआ था, और वो जो इसमें लिखा हुआ था वो भी यहाँ पर आ जाएगा। समझ गए? यही होता है बस एक सेल्स का मूविंग करना और उसको उठाकर दूसरी जगह ले जाना, ठीक है, और कुछ भी नहीं होता। अगला है रिसाइजिंग the table. अब टेबल को रिसाइज करना, क्या करना है, टेबल को रिसाइज करना। रिसाइज का मतलब होता है, मान लो पहले उसमें कम डाटा है, कम डाटा से मतलब इतनी सारी सेल्स है बस, ठीक है। अब आप इसमें और डाटा इंक्लूड करना चाहते हो तो क्या होगा, इस साइज जो टेबल है उसका साइज़ रिसाइज हो जाएगा ना, या तो बड़ा हो जाएगा और डाटा कम हो रहा है तो कम हो जाएगा, तो उसको कहते हैं रिसाइज करना। तो कैसे करेंगे, Select the pointer, the select right handle until a double headed arrow appears. Now drag the table. First step, second step, now drag the table boundary. US draw, uh, you see dotted line in the in indicate the size. Uh, third step, release the mouse button when you get the de-, desired size. अब मैं आपको ये समझाता हूँ कि इन्होंने चार तीन लाइनों में क्या कह दिया है। इन्होंने तीन लाइनों में ये कहा है कि सबसे पहले आपको अपने टेबल पर क्या करना है, जो है कर्सर को ऐसे रखना है, ठीक है। और ये डॉटेड लाइन आपको दिख रही है ना नीचे, इन्हीं ही डॉटेड लाइनों के बारे में वो कह रहा था, डॉटेड लाइन कहा था उसने। तो वो ये कह रहा है कि आप अपने कर्सर से सबसे पहले जितने सेल हैं उतने उनको सिलेक्ट कीजिए और उनको पकड़ के ऐसे नीचे खींच दीजिए। तो आप जैसे ही नीचे खींचोगे तो यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, जो लाइनें हैं ऑटोमेटिक खींच जाएंगी, रो और कॉलम्स बढ़ जाएंगे और सेल भी बढ़ जाएंगे, जिससे तुम्हारा जो टेबल है उसकी साइज़ बढ़ जाएगी। बस इस तरीके से हमारी वो टेबल की साइज़ को बढ़ा रहा है। अ-, अगला है राइटिंग सिंपल फार्मूला। इसमें जो फार्मूले होते हैं वो सिंपल, सिंपल तरीके से कैसे लिखते हैं वो बताया गया है। Click the required cell, click the table menu. आपको सबसे पहले टेबल मेन्यू पर क्लिक करना है, फिर इसके बाद फार्मूला पर क्लिक करना है, फिर वहाँ से फार्मूला कैसे इंसर्ट होता है वो आप पर, वो आपको क्लिक करना है। जैसे write the mathematical expression in the formula box, for example, जैसे कि इस तरीके से आपका फार्मूला लिखा होगा एट्टी फाइव प्लस सिक्सटी, तो इस तरीके से एक्स, Is equal to में आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। सिलेक्ट, फिर इसके बाद अगला आता है select the number, select the number formula in which you want the result to be displayed and click OK button. In this case the result 145 will be displayed. तो इस तरीके से आप अगर ये लिखोगे ना तो आपका वहाँ पर सिर्फ आंसर दिखाई देगा, ये नहीं दिखाई देगा, बस ये दिखाई देगा, समझ गए। तो इस तरीके से हम राय फॉर्मूला लिख सकते हैं बहुत ही सिंपल तरीके से, समझ में आया बस। फिर आते हैं हम पढ़ेंगे ऑटो फॉर्मेटिंग टेबल। क्या पढ़ेंगे? Auto formatting table. अब ये ऑटो फॉर्मेटिंग टेबल क्या होता है ये हम देखते हैं। देखो, फॉर चेंजिंग the look, हमें क्या है, लुक को चेंज करने के लिए, क्या है, लुक को चेंज करने के लिए। लुक मतलब क्या होता है पता है ना आपको, उसका दिखावटीपन, जो दिखावा होता है वो, ठीक है। लुक को चेंज करने के लिए कलर और डिज़ाइन के कलर और डिज़ाइन करते हैं, बॉर्डर करते हैं। यहाँ पर ये लिखा हुआ है कलर डिज़ाइन और बॉर्डर। बॉर्डर का, ये बॉर्डर का मतलब होता है उसके जो टेबल होता है उसके चारों ओर का ऐसा क्षेत्र, क्षेत्र से मतलब है ऐसा एरिया, ठीक है। इस एरिए को कलर और डिज़ाइन करना, जैसे कोई सी भी पिक्चर, पिक्चर आपने ली और मतलब फ़ोटो लिया और उसके चारों तरफ ऐसे करके बॉर्डर करना है आपको, ठीक है। उसको आपको कलर करना है, जैसे मैंने ये कलर कर दिया है, और या डिज़ाइन बनाना चाहूँ तो ऐसे करके मैं उसके चारों तरफ ऐसे डिज़ाइन बना सकता हूँ। तो ये होता है उसको फॉर्मेटिंग करना। फॉर्मेटिंग मतलब सजाना धजाना। Border of a table is called auto formatting, उसको ऑटो फॉर्मेटिंग कहते हैं। Table if it is an inbuilt facility of M S Word, ये एम एस वर्ड की इनबिल्ट फैसिलिटी होती है। इसको कैसे यूज़ करते हैं, सबसे पहले टेबल मेन्यू पर क्लिक करना है, फिर वहाँ पर ऑटो फॉर्मेट ऑप्शन पर क्लिक करना है, फिर आपको डिज़ाइन को चूज़ करना है और उसको अप्लाई कर देना है, ठीक है। हमारे पास टाइम कम है तो हमें बहुत जल्दी जल्दी इस चैप्टर को ख़त्म करना है। इसके बाद आता है डिलीट the inter table. फिर टेबल को कैसे डिलीट करते हैं, उसके लिए आपको टेबल मेन्यू पर जाना है, डिलीट ऑप्शन पर क्लिक करना है और वहाँ से ओके कर दोगे तो आपका टेबल डिलीट हो जाएगा। चेंजिंग कॉलम बाइट, कॉलम ये होता है कॉलम, ठीक है, ये जो पंक्तियाँ हैं ना इसको कहते हैं कॉलम। जैसे कि ये वाला, ये वाली जो पूरी की पूरी लाइन है यहाँ से लेके यहाँ तक की, सॉरी यार क्या हो रहा है ये, हाँ यहाँ से लेके यहाँ तक, इसको कहते हैं कॉलम। तो चेंजिंग कॉलम बेड, बेड मतलब चौड़ाई, कॉलम की चौड़ाई को चेंज करना है तो उसके लिए आपको टेबल मेन्यू पर जाना है, select table properties option and click a table properties dialog box appearance. सबसे पहले आपको टेबल पर जाना है, उसके बाद टेबल प्रॉपर्टीज़ पर क्लिक करना है, फिर तो वहाँ पर आपको टेबल प्रॉपर्टीज़ का एक डायलॉग बॉक्स ओपन होगा, जैसे यहाँ पर एक ओपन हुआ हुआ है। क्लिक ऑन कॉलम ऑप्शन, फिर आपको कॉलम ऑप्शन पर क्लिक करना है।
Fill width in prepared width box click okay. फिर आपको डालना है कि आपको कॉलम की चौड़ाई को कितना इंच कितना सेंटीमीटर तक चौड़ा करना है, और फिर आपको यहाँ पे जो ओके लिखा हुआ है वहाँ से आपको ओके कर देना है, तो आपका कॉलम जो है चौड़ा हो जाएगा, ठीक है। फिर अगला आता है चेंजिंग हाइट ऑफ रो, मतलब हमें रो की क्या करना है, हाइट को चेंज करना है। क्या करना है, रो की हाइट, हाइट मतलब लंबाई को चेंज करना है, मतलब रो मतलब ये, ये होती है रो, रो मतलब होती है पंक्तियाँ, ठीक है। तो इसकी हाइट मतलब ऊंचाई को चेंज करना है, क्या करना है, ऊंचाई को बदलना है। तो उसको कैसे बदलेंगे, उसको बदलने के लिए हमें ये स्टेप्स को फॉलो करना होगा, सेकंड, थर्ड और फोर्थ। फर्स्ट स्टेप कहती है टेबल को आपको टेबल मेन्यू पर जाना है, टेबल प्रॉपर्टीज़ पर जाना है, ठीक है। इसके बाद table a properties dialog box open होगा, फिर आपको रो ऑप्शन पर क्लिक करना है, फिर हाइट को आपको सिलेक्ट करना है, जितनी भी हाइट आपको ऊंची करनी है। जैसे आपने चेंजिंग कॉलम से वाइड चेंज की थी, उसी तरीके से आप चेंज हाइट से रो का भी हाइट चेंज कर सकते हो, दोनों में कोई डिफरेंस नहीं होता है, ठीक है। बस इस तरीके से हमारा ये चैप्टर ख़त्म हो जाता है। मैं आपको अभी इसके क्वेश्चन आंसर भेज दे रहा हूँ ग्रुप पर, आप उसमें से इसके क्वेश्चन आंसर और एक्सरसाइज सारी फिल कर लेना और सारे क्वेश्चन आंसर अच्छे से याद कर लेना। तो आपके चैप्टर, आपका जो टेस्ट है उसमें यही चैप्टर आने वाला है, तो आप जल्दी से जल्दी इस चैप्टर को एक बार रीडिंग कर लेना अच्छे से, और समझ में नहीं आया हो तो उसके लिए सॉरी। और मैंने पूरी कोशिश की है टाइम की बचत करते हुए शॉर्ट में समझाने की, तो आप बहुत ही कम समय में अच्छे से समझने की कोशिश करना, बार-बार वीडियो को देखना, तो आपको ऑटोमेटिक बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो चलो bye bye and have a nice day सबके लिए।